जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amrit Academy पे। हम लोग बिहार प्राइमरी टीचर की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिसमें अपनी क्लासेस जो चलती है मैथमेटिक्स के लिए चल रही हैं, ठीक है। आज की क्लास बहुत ही बेहतरीन होने वाली है। आज की ये क्लास आपके लिए मैराथन क्लास होगी। लो, ये लगभग एक से डेढ़ घंटे के बीच की क्लास होगी, जिसमें हम लोग मोस्ट से मोस्ट इम्पॉर्टेंट लगभग 30 से 35 क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं, अलग अलग टाइप के, जिस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में पूछे गए हैं या फिर पूछे जाने की संभावना है, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के से हम लोग मैथ और साइंस कंटिन्यूअस इस पर प्रिपरेशन करते हैं अपने ऑल Teaching एग्जाम्स के लिए, ठीक है। तो चलिए आ जाते हैं पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। ध्यान से देखिए क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में। देखिए कह रहा है एक निश्चित राशि पर 6 वर्षों और 9 वर्षों के लिए समान ब्याज ब्याज दर पर आधारित साधारण ब्याज का अनुपात, ठीक है ना। किसका अनुपात पूछ रहा है? साधारण ब्याज का पूछ रहा है, ठीक है ना। सिंपल इंटर, देखिए क्वेश्चन आज मैं इंग्लिश में नहीं ले पाया हूं, मैं नेक्स्ट टाइम से उसकी पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। इसमें आपको सिंपल इंटरेस्ट का रेशियो पूछ रहा है और आपको टाइम दे रखा है 6 वर्ष के लिए और 9 वर्षों के लिए, ठीक है। तो अच्छा एक चीज़ ध्यान देखना, जो सिंपल इंटरेस्ट होता है एस आई इक्वल टू होता है P R T upon hundred, ठीक है ना। ये क्या कहता है, अगर ये सारी चीज़ें कांस्टेंट में आ जाती हैं, इनकी तो अगर चर्चा नहीं की जाती है, तो जो सिंपल इंटरेस्ट होता है एस आई होता है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, टाइम के, ठीक है ना। तो ये टाइम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि अगर ये टाइम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो इससे हमें ये पता चलता है कि जैसे ये 6 वर्ष में है और ये 9 वर्ष है, जो इनके समय का अनुपात होगा, जो देखिए S I one simple interest one का अनुपात सिंपल इंटरेस्ट दूसरे साल में जो पूछा है एस आई टू का, ये सेम बराबर होगा इनके टाइम वन अनुपात टाइम टू के। तो देखिए जो उसने हमसे सिंपल इंटरेस्ट का अनुपात पूछ रखा है, तो हम टाइम का अनुपात निकाल लेंगे, वही सेम अनुपात होगा। तो टाइम का अनुपात जो होगा छः और नौ नौ का है, ठीक है ना। तो सिक्स रेशियो नाइन है, इसको सिंप्लीफाई करोगे तो तीन दूनी छः, तीन त्रिके नौ, तो दो अनुपात तीन ये टाइम का अनुपात दिया था, और यही आपका हो जाएगा किसका, ब्याज का अनुपात, ठीक है, जो कि दे रखा है आपको सेकंड ऑप्शन में। सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। चलें आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे ये दे रखा है। देखिए प्रैक्टिस सेट में भी मैंने ऐसे क्वेश्चंस ले रखे हैं। इसमें आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक संख्या का वर्ग नहीं हो सकता, ठीक है ना, प्राकृतिक संख्या का वर्ग नहीं हो सकता। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि किसी भी प्राकृतिक संख्या के स्क्वायर के लास्ट डिजिट में क्या क्या आता है। जैसे देखिए वन का अगर आपने स्क्वायर किया तो आपको वन मिलता है, टू का स्क्वायर किया तो फोर मिलता है, थ्री का स्क्वायर किया तो नाइन मिलता है, फोर का स्क्वायर किया तो यूनिट प्लेस पे सिक्सटीन का सिक्स मिलता है, और फाइव का स्क्वायर किया तो ये आपको मिल जाता है <clears throat> सिक्सटीन का सिक्स, ये मिलता है आपका पच्चीस का पाँच मिलता है, ठीक है ना। और सिक्स का स्क्वायर किया तो छत्तीस का छः मिलता है, ठीक है। तो इस तरह से, और सेवन के किया तो सेवन के स्क्वायर उनचास का नौ मिलता है, एट का सिक्सटी फोर का फोर मिलता है, नाइन का वन मिलता है, ठीक है। तो देखिए यूनिट प्लेस पे केवल यही संख्याएं आ सकती हैं, इसके अलावा कुछ भी यूनिट प्लेस पे आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। क्या क्या आ सकता है, एक आ सकता है, चार आ सकता है, नौ, छः, पाँच। देखिए ये फिर से रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो आपके सामने क्या क्या देखने को मिल सकता है, एक, चार, नौ, छः, पाँच। इसके अलावा कोई आएगा तो समझ लीजिए परफेक्ट स्क्वायर नहीं बना रहा है। अपने ऑप्शन में देखिए एक आ सकता है, ये परफेक्ट स्क्वायर बना सकता है, पाँच भी बना सकता है, सात, सात हमने कहीं नहीं पढ़ा है, तो सात वाला यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये परफेक्ट वर्ग नहीं बनाता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, समझ गए आप लोग। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ अपने बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दे रखा है क्या, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दे रखा है कि एक से लेकर एक से चालीस तक की संख्या वाले टिकटों से भरे एक बैग से यादृच्छिक रूप से एक टिकट निकाला जाता है, ठीक है। तो याचित टिकट की संख्या सात का गुणज होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, ये आपसे पूछ रहा है। देखिए टोटल कितना है, अगर प्रायिकता की प्रोबेबिलिटी की बात किया जाता है तो यहाँ पे आता है अनुमानित, संभावित, संभावित, और नीचे आता है टोटल, ठीक है ना, ये होता है हमारा फार्मूला। तो टोटल देखिए कितना कह रहा है, एक से लेकर चालीस तक है, तो टोटल चालीस हो गया नंबर, ठीक है ना, चालीस नंबर हो गए। अब कह रहा है किसकी प्रोबेबिलिटी पूछ रहा है, ये प्रोबेबिलिटी हमसे पूछ रहा है कि हमसे पूछा चालीस हो गया ना, <clears throat> कह रहा है कि बैग में रखा गया है टिकट को निकाल, तो याचित या चयनित टिकट की संख्या सात का गुणज होना चाहिए। सात का गुणज पूछा है आपसे, तो एक से लेके चालीस तक देखिए सात के गुणज कौन कौन से हो सकते हैं। पहला आ जाएगा सात, फिर चौदह, इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पच्चे पैंतीस, सात छः बयालीस हो गया। तो ये तो लेंगे नहीं क्योंकि चालीस तक, चालीस तक टोटल सात के मल्टीपल कितने हैं, एक, दो, तीन, चार और पाँच है, ठीक है ना। तो ये आपका ऊपर आ जाएगा पाँच, पाँच से इसको काटिए, पाँच अट्ठे चालीस, तो एक बटा आठ, ये आपकी प्रोबेबिलिटी आ जाएगी, ठीक है ना। ये रहा आपका सेकेंड ऑप्शन, सेकेंड ऑप्शन पे आपको दे रखा है, यही इसकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बिना टाइम वेस्ट किए अगर क्वेश्चन आप लोगों को पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, मैं इसी तरीके से आपकी प्रिपरेशन कराता रहूँगा। कल से हो सकता है मैं आपके लिए साइंस का भी मैराथन क्लास स्टार्ट कर दूंगा, अगर आप लोग कमेंट करते हो तो, ठीक है ना। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है।
कह रहा है इतना क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखा है और इतने का लघुत्तम समापवर्तक क्या होगा, एलसीएम आपसे पूछ रखा है। ठीक है, तो देखिए एलसीएम पहले हम फैक्टराइज करते हैं एलसीएम निकालने के लिए। ये आपको दे रखा है पहला x square plus five x plus six और दूसरा फैक्टर क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखा है आपको x square plus four x plus four. तो इसके लिए सबसे पहला काम करना पड़ता है हमें क्या कि इनको फैक्टर करते हैं। तो देखिए इसको मिडिल टर्म स्प्लिट से करते हैं। ये x square plus three x plus two x plus six, middle term split आपको आता होगा। क्या कहता है कि बीच वाले को ऐसे दो नंबर में तोड़िए जिनको जोड़ने पर ये बीच वाला मिले और गुणा करने पर साइड वाला मिले। तो तीन दूनी छः मिल रहा है ना, ठीक है। तो इन दोनों में से कुछ कॉमन लेते हैं, फिर इन दोनों में से कॉमन ले लेंगे। ठीक है, देखिए इन दोनों में हमें x कॉमन मिल गया तो यहाँ बच गया आपका x प्लस का थ्री, कोई दिक्कत नहीं है। इन दोनों में देखिए प्लस का हमने टू कॉमन ले लिया तो बच गया x प्लस थ्री। फिर से देखिए दोनों ब्रैकेट सेम आ गया, पूरा ब्रैकेट कॉमन ले लिया x प्लस थ्री हमने, बचा कितना आपका x प्लस का टू बच गया। ठीक है, ये आपका बच गया x प्लस का टू, ओके, कोई दिक्कत नहीं है। अगला देखिए जरा इसको फैक्टर इसी तरीके से करते हैं। एक सेकंड में थोड़ा सा इसको ऊपर कर देता हूँ, ए यहाँ पे, ठीक है। चलो अब इसका जब हमने फैक्टर किया तो क्या आएगा, देखिए एक्स स्क्वायर प्लस, इसको चार को ऐसा तोड़ो कि गुणा करने पे चार आए और जोड़ने पे भी चार आए, तो टू एक्स और प्लस टू एक्स कर देते हैं प्लस फोर, ये आ गया। इन दोनों में से कॉमन लेते हैं, इसमें से तो पहले में से कॉमन लिया तो एक्स कॉमन मिल गया, बचा कितना एक्स प्लस टू, और प्लस टू कॉमन ले लिया तो बचा कितना एक्स प्लस टू। अब पूरा का पूरा ब्रैकेट ले लिया हमने, कितना एक्स प्लस टू एक बार में आ गया, बचा भी हमारे पास कितना एक्स प्लस टू। अब हमें क्या करना था, इनमें एलसीएम लेते हैं। तो देखिए इसको इसको कैसे लिखोगे, ये हो गया एक्स प्लस थ्री और एक्स प्लस टू, ठीक है। इस वाली चीज़ को यहाँ लिखते हैं, देखिए ये एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर है। एलसीएम लेते टाइम हम क्या करते हैं, सबसे बड़ी पावर, जो फैक्टर का सबसे बड़ी पावर होता है वही हम एलसीएम में लेते हैं। देखिए x प्लस टू यहाँ पे एक पावर के साथ है, यहाँ पे x प्लस टू दो पावर के साथ है, तो आंसर में हमारे कितना आएगा एलसीएम में, एलसीएम में बड़ी पावर x प्लस टू का पावर टू आएगा, x प्लस वन की पावर वन है, यहाँ पे कोई नहीं है, जीरो है मतलब, तो मैं बड़ी पावर x प्लस वन हो गया तो एक x प्लस थ्री का वन पावर वाली आ जाएगा। ठीक है, तो यही आपका आंसर बन जाएगा एलसीएम। देखिए यहाँ पे दे रखा है, इसको खोल करके रख रखा है x plus two x plus two, तो ये स्क्वायर वाली ही बात रखा है और x प्लस थ्री, ये आपका एलसीएम बन जाता है। अच्छा, अगर आपसे इसमें पूछा जाता है कि इसका एचसीएफ कितना होगा तो बताओ कितना होगा, तो वो आपका केवल एक पावर वाला ले लेते हैं, एक्स प्लस टू एक बार, जो दोनों में कॉमन मिल जाए वही होता है।
समझ गए? चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है ना। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस ले रखे हैं। देखिए आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आप लोगों को आवाज़ क्लियर जाए इसलिए मैं फ़ैन बंद करके पढ़ा रहा हूँ। आप लोग समझ सकते हैं इस टाइम दिल्ली की गर्मी कितनी है, उमस काफ़ी है, और फिर भी मैं क्लास को लेता हूँ आप लोगों के फ़ैन ऑफ करके, ताकि आपको कोई डिस्टर्बेंस ना हो, ठीक है। तो उसके लिए थोड़ा सा आप लोग <laughs> कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं, एक लाइक शेयर सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं। चलो ये देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ये ए बटा बी की पावर x माइनस वन, क्या कह रहा है, ए बटा बी की पावर x माइनस वन ये बराबर दे रखा है b बटा ए की पावर x माइनस थ्री, ठीक है। सबसे पहले अगर हमें इसमें x कैलकुलेट करना है तो हमारा सबसे पहले काम होगा इनके आधार, ये बेस जो है ये समान होने चाहिए। यहाँ पे a बटा बी है, इधर देखिए तो b बटा ए दे रखा है, ठीक है ना। तो एक को उल्टा करते हैं तो देखिए a बटा बी की पावर है x माइनस वन, ये बराबर हो जाएगा b बटा ए को लिखेंगे a बटा बी, a बटा बी जब लिखते हैं तो ये जो साइन है इसका ना ये चेंज हो जाता है, तो इसके पहले माइनस लग जाएगा आपका x माइनस थ्री, ठीक है ना। अब देखिए दोनों के आधार सेम है तो घातें जो होती हैं बराबर हो जाती हैं, इसलिए आपका हो जाएगा x माइनस वन बराबर, इसको माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस एक्स और माइनस माइनस प्लस तीन, ठीक है ना, कोई डाउट नहीं है। अब नंबर वेरिएबल को एक तरफ, नंबर को एक तरफ ले लेते हैं, तो देखिए x प्लस एक्स बराबर तीन और प्लस एक चार हो गया, तो दो एक्स बराबर चार के, तो x आपका कितने के बराबर हो गया, दो के बराबर हो गया, कट गया इससे दो बार में, ठीक है ना। तो यही पूछा था x का मान, तो दो आ जाएगा, जो कि सेकंड ऑप्शन पे दे रखा है, ठीक है। आई होप आप लोगों को चीज़ें क्लियर हो रही होंगी, ठीक है ना, समझ में आ रहा है। चलें आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए बहुत अच्छे अच्छे मैंने क्वेश्चंस ले रखे हैं, सारे आपके पेपर में आए हुए हैं और या तो आने की पूरी संभावना है, ऐसे क्वेश्चंस मैंने सेलेक्ट किए हुए हैं, ठीक है ना। देखिए अगला क्या कह रहा है, ए तथा बी की आय का अनुपात दो अनुपात तीन है। आय इनकम का अनुपात है, देखिए एक व्यक्ति ए है, एक व्यक्ति बी है, इनका इनकम इनकम का अनुपात दे रखा है दो, ये दो रुपया कमाता है तो ये तीन रुपया कमाता है, ऐसे अनुपात दे रखा है। और इनके व्यय मतलब एक्सपेंडिचर का, व्यय की बात कर रहा है, व्यय मतलब खर्च का दे रखा है अनुपात एक अनुपात का दो, ठीक है ना, ये दे रखा है। कह रहा है यदि उनमें से प्रत्येक की बचत चौबीस हजार हो तो एक ही आय बता दो। अच्छा मुझे बताओ बचत कैसे निकलता है, बचत कैसे निकालते हैं? बचत होता है जो हमारी इनकम है और फिर जो हमने खर्च कर दिया, इनकम में से खर्चे को अगर निकाल दिया जाए तो वो बचत आती है। देखिए यहाँ पे इनकम माइनस एक्सपेंडिचर, तो ये आता है हमारा बचत। तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें देखिए ये दो रुपया कमा रहा था, एक रुपया खर्च रहा था, तो इसकी बचत कितनी होगी बताइए। दो रुपया में से एक रुपया माइनस कर दिया तो इसकी जो बचत आ जाएगी यहाँ पे एक रुपये की आ जाएगी अनुपात। दूसरा व्यक्ति तीन रुपया कमा रहा था, दो रुपया खर्च रहा था, तो बचत कितनी हुई इसकी बताइए। तीन में से दो गया एक, तो एक अनुपात एक है, यही है ना। तो एक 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 के अनुपात एक है, तो एक बराबर एक बराबर उसने कितना दे रखा है, बचा कितना रहे हैं। एक्चुअल में वो बचा रहे हैं चौबीस हजार रुपये, लेकिन हमारे अनुपात के हिसाब से कितना बचा रहे हैं, एक रुपया। तो एक रुपया की वैल्यू यहाँ कितनी हो गई, चौबीस हजार रुपया, ठीक है ना। एक रुपया की वैल्यू आपके चौबीस हजार के बराबर हो गई। उसने आपसे पूछा क्या है, ए की आय, ए की आय कितनी थी, दो रुपया थी। एक रुपया की वैल्यू अगर चौबीस हजार है तो दो रुपये की वैल्यू बताओ कितनी हो जाएगी, चौबीस का डबल हो जाएगा, होगा कि नहीं। चौबीस हजार गुणा दो कर दीजिए, सीधा सीधा आपको दिख रहा है अड़तालीस हजार रुपये। समझ गए ना, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, तो ये रहा अड़तालीस हजार रुपये, सेकेंड ऑप्शन पे दे रखा है, आपका करेक्ट हो जाता है। I hope किसी को कोई डाउट नहीं हुआ होगा। देखिए मैं गणित का महापैक बैच में ये सारी चीज़ें सब कुछ बिल्कुल बेसिक से सिखा रहा हूँ, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट विजिट करके चीज़ें सीख सकते हैं, ठीक है। मैं सारे Teaching एग्जाम्स के लिए मैथ करा रहा हूँ। चलो आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अच्छा, ये देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, वैसे तो ये याद रखोगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। आपसे पूछ रहा है एक से पचास के बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं आती हैं, प्राइम नंबर्स आते हैं। तो देखिए एक से पचास के बीच में अगर प्राइम नंबर की बात करें तो ये याद रखोगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। देखिए दो हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात हो गया, नौ नहीं होता है, ग्यारह हो गया, इस तरह से आप काउंट कर सकते हो, ठीक है। तो ये टोटल आपके पास निकल के आती है पंद्रह, ठीक है। और एक बात और याद रखोगे, सबसे छोटी सम प्राइम नंबर मतलब सम अभाज्य संख्या भी दो होती है और दो से ही शुरुआत होती है। कहीं पे अगर आपको एक देखने को मिल गया तो एक प्राइम नंबर में नहीं लिया जाता है, अभाज्य संख्या में नहीं लिया जाता है। अगर आपसे ये पूछ सकता है एक से पचास के बीच में प्राइम नंबर, तो आपसे ये भी पूछ सकता है एक से लेकर के सौ के बीच में प्राइम नंबर कितने होते हैं, तो आपको पता होने चाहिए। ये आप याद रखोगे पच्चीस होते हैं, ठीक है ना। आ, अगर कोई कंफ्यूजन हो तो एक बार गूगल कर लेना, मेरे को बहुत पहले से ये चीज़ें वैसे दिमाग में थी, शायद पच्चीस ही होना चाहिए, आप एक बार गूगल कर लीजिएगा जरूर, ठीक है ना। तो ये चीज़ें याद रखना है, क्वेश्चन में अगर आ जाता है तो लिख लिख के कि चेक करोगे तो दिक्कत में पड़ जाओगे, बहुत कंफ्यूजिंग होता है, समझ गए ना, याद रहेगा, बोलो हाँ। चलो ठीक है, तो ये आ गया एक से पचास, पचास होते हैं अभाज्य संख्याएं। चलो आगे बढ़ते हैं हम अब लोग अगले क्वेश्चन की तरफ।
देखिए अगला क्वेश्चन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन दे रखा है, त्रिभुजों के कंस्ट्रक्शन, बनावट के जो रूल्स होते हैं उस पे बेस दे रखा है आप लोगों को क्वेश्चन। यहाँ पे कह रहा है कि ए बराबर दस है, बी बराबर तीन है, सी बराबर छः है, ठीक है ना। तो ए आपको दे रखा है दस, बी आपको दे रखा है तीन, सी आपको दे रखा है छः। अब आपसे पूछ रहा है कि इसमें से कौन सा त्रिभुजों के कंस्ट्रक्शन को लेके सत्य है, ठीक है। कह रहा है एबीसी त्रिभुजों की भुजा हो सकती है, कह रहा है एबीसी समकोण त्रिभुज बनाते हैं, कह रहा है एबीसी समद्विबाहु त्रिभुज बनाते हैं, या उपरोक्त में से अधिक या कोई नहीं। तो आप लोगों को इस बात का ध्यान देना है, त्रिभुज की गणना कोई भी नंबर्स त्रिभुजों की भुजाएं तभी बन सकते हैं जब उनकी किन्हीं दो भुजा का योग तीसरे से बड़ा हो, ठीक है ना। मान लो अगर हम करते हैं ए प्लस बी ये हमेशा ग्रेटर आएगा सी से, या फिर अगर आप करते हो बी प्लस सी ये हमेशा ग्रेटर आएगा ए से, तो हमेशा क्या होना चाहिए, दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ी होनी चाहिए। तो जरा देखते हैं ये वाले सेटिस्फाई कराते हैं। बी और सी को जोड़िए जरा, तीन प्लस छः ग्रेटर देन आना चाहिए दस से, तो छः तीन नौ ग्रेटर देन दस, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। इसका मतलब ये तो भुजाएं ही नहीं है किसी त्रिभुज की, तो समकोण तो बनाना दूर की बात, ये त्रिभुज ही नहीं बनाएंगी, ठीक है ना। तो इनमें से कोई भी आंसर आपका वैलिड नहीं होगा, तो लास्ट ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया, उपरोक्त में से कोई सा भी नहीं। समझ गए आप लोग। और दूसरी कंडीशन यही होती है, अगर इनका डिफरेंस किया जाए, ए माइनस बी किया जाए, ये हमेशा छोटे होने चाहिए तीसरी भुजा से, ये भी एक रूल होता है, ये भी आप लोग याद रखोगे। समझ गए? चलें आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए ये क्या कह रहा है अगला क्वेश्चन, बहुत ध्यान से आप लोगों को देखना है क्वेश्चन, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, ठीक है। सॉरी कि मैंने इंग्लिश में नहीं लिया है, लास्ट टाइम से मैं ध्यान रखूंगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे कह रहा है in a class test Kamla in mathematics and English get, क्या कह रहा है, अंकों का योग कह रहा है द सम ऑफ नंबर्स फोर्टी, ठीक है। यदि उसे गणित में तीन अंक अधिक और अंग्रेजी में चार अंक कम मिलते हैं तो अंकों का गुणनफल मल्टीप्लिकल कितना आ जाता है, तीन सौ साठ होता है। कमल, कमल द्वारा, सॉरी कमला बोल दिया था, कमल द्वारा दोनों विषयों में अलग अलग प्राप्त अंक क्या हो सकते हैं, ये आपसे पूछ रहा है, ठीक है ना। चलो देखते हैं। ये देखिए इसे कमल ने एक यहाँ पे ये मैथ का उसका हो गया, यहाँ पे इंग्लिश हो गया, ठीक है। पहला ये क्या कह रहा है कि कमल क्लास टेस्ट में दो और अंग्रेजी में प्राप्त अंकों का योग चालीस है। तो मान लिया हमने ये x, इसमें मैथ में x नंबर मिले और इंग्लिश में उसे y मिले, तो इसका मतलब वो कह रहा है x प्लस वाई ये बराबर होगा आपका किसके, चालीस के बराबर दे रखा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है।
आगे कह रहा है कि यदि उसे गणित में तीन अंक अधिक और अंग्रेजी में चार अंक अधिक मिलते हैं, गणित में तीन अंक अधिक मतलब x प्लस तीन और अंग्रेजी में चार अंक अधिक, अच्छा गणित कहाँ तीन अंक अधिक और अंग्रेजी में चार अंक कम मिलते हैं, मतलब यहाँ से y माइनस चार, ये दूसरी कंडीशन है, मिलते हैं। तो कह रहा है अंकों का गुणनफल 360 होता है, तो इनको गुणा किया जाए तो ये 360 के बराबर आता है। तो कमल द्वारा दोनों विषयों में अलग अलग प्राप्त अंक क्या है। देखो इसको करने के बहुत तरीके हैं कि आप यहाँ से डायरेक्टली दोनों इक्वेशन बना करके सॉल्व करो। जरा एक बार नज़र हम लोग ऑप्शन की तरफ दौड़ा लेते हैं, देखते हैं क्या है सही है इसमें, ठीक है ना। तो पहली बात तो हमें जो ऑप्शन दिया है इनके दोनों अंकों का योग 40 के बराबर होना चाहिए, ये चीज़ अगर पॉसिबल है तो, है कि नहीं है। तो चलो देखते हैं, ये रहा 21, ये रहा 19, इनका जोड़ कितना हो गया 9 1 10 के जीरो, कैरी लगा 1 2 1 3 1 4, 40 बन रहा है। पहली कंडीशन तो ए ऑप्शन फॉलो कर रहा है। इनमें देखते हैं 8 है 2 10 की जीरो और 2 1 3 1 4, ये भी कर रहा है, दोनों कर रहे हैं, ठीक है ना, ओके ठीक है। जरा हम इसमें देखते हैं, इनको सेटिस्फाई कराते हैं। क्या करते हैं, इसमें पहले वाले में तीन प्लस करते हैं, प्लस तीन करते हैं, इसमें चार माइनस करते हैं, फिर गुणा करके देखते हैं क्या 360 आ रहा है, 3600 आ रहा है क्या। तो 21 में तीन जोड़ोगे तो 22 23 24, तो ये आ गया आपका 24, गुणा करेंगे 19 में से चार घटा देंगे तो 15 4 19 होता है ना, 15 लीजिए, ठीक है ना। इनको गुणा करके चेक करते हैं क्या 360 आ रहा है, तभी हमारा आंसर पॉसिबल है। तो 15 चौके 60 के जीरो छः, पंद्रह दूनी तीस, छः छत्तीस आ रहा है ये, तो ये आपका आंसर हो सकता है। आगे भी चेक करते हैं क्योंकि ये भी 40 बना रहा था। तो देखिए जरा 12 में से तीन माइनस का तीन प्लस करते हैं, प्लस तीन किया तो ये आ जाएगा आपका 15, ठीक है। बात को ध्यान से सुनना, आपको पूरी कैलकुलेशन नहीं करनी है यहाँ पे। 15 आ गया और क्या कह रहा है, इनका गुणा करेंगे 28 में से 4 घटा करके तो ये 24 आ गया। फिर से 15 गुणा 24 ये भी 360 बना दिया, इसका मतलब ये भी आंसर सही है। तो अब इसको नहीं चेक करना है, तो एक से, एक से ज़्यादा ऑप्शन सही है तो उपरोक्त में से एक से अधिक वाला आंसर मार दो ना, फिर क्यों इसको चेक करने जाओगे। एक एक ज़्यादा सही हो, चाहे ये भी अगर सही हो चाहे नहीं भी हो, तब भी आपका आंसर यही होने वाला है, ठीक है ना। समझ गए कैसे चेक करोगे, तो ऑप्शन से इसको कर सकते हैं। उस तरह से जाओगे तो आपको मल्टीप्लाई करना होगा, इक्वेशन बनाना होगा, वैल्यू पुट करनी पड़ेगी, काफ़ी लंबा जाएगा। मैं आपको सजेस्ट करूंगा इस यहाँ ऐसे क्वेश्चनों को फिर आप ऑप्शन से चेक कर लिया करो, ठीक है। चलो चीज़ें अच्छी लग रही हैं आप लोगों को तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लो। चलते हैं आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अच्छा ये देखिए आपको एक नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन दे रखा है, ठीक है ना।
अच्छा, यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है कि यदि पी ए, अच्छा ए और बी दो स्वतंत्र घटनाएं हैं, यदि पी ए और बराबर है पॉइंट थ्री के, पी बी बराबर है पॉइंट फोर के, तो पी ए यूनियन बी का मान आपसे पूछ रहा है। सबसे पहले आपको ये पता चलना चाहिए probability of A union B निकालने के लिए इसका फार्मूला होता है पी ए, ठीक है, प्लस पी बी और माइनस होता है पी ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है, ये फार्मूला होता है आपका, ठीक है ना। I think यही होना चाहिए, एक बार मैं क्रॉस चेक कर लेता हूँ कहीं आप लोगों को कोई दिक्कत ना आए बाद में, क्योंकि देखिए आप लोग लाइव नहीं रहते हो ना, तो इसलिए मुझे थोड़ा सा डर लगता है कि कुछ चीज़ें कई बार मिस्टेक हो जाती हैं। एक सेकंड का टाइम दीजिए ज़रा आप। हाँ ठीक है, हम लोग ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। चलो यही फार्मूला होता है। लेकिन अब देखिए इस फार्मूले में हमें पी ए पता है, पी बी पता है, लेकिन P A A intersection B नहीं पता है। तो देखिए ए इंटरसेक्शन बी निकालने का फार्मूला क्या होता है, पी ए कर दीजिए आप और इनको मल्टीप्लाई कर दीजिए इंटू पी बी से, तो ये आ जाता है पी ए इंटरसेक्शन बी निकल करके आ जाएगा आपका। तो चलो करते हैं, पी ए की वैल्यू दे रखा है पॉइंट थ्री, मल्टीप्लाई करो पॉइंट फोर से, ठीक है ना, तो ये आ जाएगा चार तीन बारह पॉइंट एक दो, इतना आ गया इसकी वैल्यू। अब यहाँ पे सब कुछ रखते हैं, चलो यहाँ रखो P A point three plus P B रखो point four minus P A intersection B रखोगे कितना, दशमलव एक दो, ठीक है, तो चार तीन सात दशमलव सात आ जाएगा, माइनस दशमलव एक दो करोगे तो ये आपका घटा करके आ जाएगा दशमलव पाँच आठ आ जाता है, ठीक, कितना फाइव एट पॉइंट का, जो कि सेकंड ऑप्शन दे रखा है, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाता है, ठीक है। किसी को कोई डाउट नहीं है, चलें आगे बढ़े, आ जाओ अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपने। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है। अच्छा अगला क्वेश्चन मैं आपसे कह रहा है कि एक सेकंड कितना टाइम, हाँ अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है के के किस मान के लिए समीकरण निकायों इतना और इतना का एक अद्वितीय हल होगा, यूनिक सॉल्यूशन। यूनिक सॉल्यूशन आप लोगों को पता होगा कैसे पता करते थे। अगर देख लो मान लो A one X plus B one Y plus C one is equal to zero होता है, दूसरी इक्वेशन है A two X plus B two Y plus C two is equal to zero है। अगर A one upon A two not equal to B one upon B two आता है तो इसको बोलते हैं कि ये यूनिक सॉल्यूशन की कंडीशन होती है, अद्वितीय सॉल्यूशन की कंडीशन होती है। तो यही चीज इसमें कह रहा है कि आपको यूनिक सॉल्यूशन की कंडीशन करनी है। क्वेश्चन आपके सामने दे रखा है कितना, x माइनस के वाई बराबर दो, दूसरा आपको दे रखा है three x plus two y बराबर माइनस पाँच। तो इसमें देखिए ए वन ए टू कितने हो जाएंगे बताइए। ए वन की जगह यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन लेते हैं, यहाँ थ्री है, तो ए वन बटा ए टू आ जाएगा एक बटा तीन, नॉट इक्वल टू होना चाहिए किसके, माइनस <clears throat> ये कितना है y का माइनस के बटा दो, ये इसके इक्वल नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये वाला मैं यहाँ ला के लिख देता हूँ। अब एक बटा तीन नॉट इक्वल टू होना चाहिए माइनस के बटा दो, तो यहाँ से के कितना नहीं होना चाहिए, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस इधर भेज देते तो माइनस दो बटा तीन नॉट इक्वल टू के, मतलब के की वैल्यू माइनस दो बटा तीन नहीं हो सकती, तो ये आंसर नहीं हो सकता, बाकी कुछ भी आ सकता है आपका आंसर। ये होती है कंडीशन यूनिक सॉल्यूशन की, केवल और केवल क्या नहीं हो सकता आपके ऑप्शन में, माइनस दो बटा तीन नहीं हो सकता। इसका मतलब एक भी आ सकता है आपका आंसर, दो भी आ सकता है। फिर भी देखिए मोर देन टू ऑप्शन आपके सही होने की संभावना है, तो जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा उपरोक्त में से एक से अधिक, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग ध्यान रखोगे, ठीक है ना। आपको पता चल गया यूनिक सॉल्यूशन की कंडीशन क्या होती है ना, कि उनका A one upon A two not equal to B one upon B two होना चाहिए, ठीक है ना। तो देखिए मैं महापैक जो मैथ का स्टार्ट कर रहा हूँ उसमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी पढ़ाऊंगा आप लोगों को, वहाँ पे ये सारी चीज़ें डिटेल में सिखाऊंगा कि कौन सी कंडीशन किसके लिए होती है, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत नहीं है, बढ़े आगे, ठीक है। आ जाओ अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। किसी को कोई भी डाउट होता है आप लोग कमेंट करेंगे, मैं ज़रूर आप उनका जवाब देता हूँ, ठीक है। और आप लोगों को ये पता होना चाहिए इस चैनल पे आप लोगों को मैथ और science for all teaching exams के लिए हमेशा पढ़ाया जाता है, हर एक नोटिफिकेशन से आपको अपडेट रखा जाता है, इसलिए आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करोगे, ठीक है। अच्छा देखिए बहुत ही प्यारा क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है आपको, देखते हैं इस पे क्या दे रखा है आपको। ये कह रहा है दो बटा एक्स, दो बटा एक्स प्लस तीन बटा वाई बराबर आपको दे रखा है तेरह। दूसरी इक्वेशन क्या बनेगी, पाँच बटा एक्स माइनस चार बटा वाई बराबर दे रखा है माइनस दो के, ठीक है ना। अब इनको हम थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, इनका एलसीएम लेकर के एक्स वाई आएगा, यहाँ गुणा कर देंगे तो ये आ जाएगा इसके पास, तो ये आ जाता है two i plus three x बराबर आ जाएगा एक्स वाई, यहाँ तेरह एक्स वाई, तेरह एक्स वाई ये आ गया। ये इक्वेशन कितनी आ जाएगी आपकी, ये बताओ जरा। ये आ जाएगा पाँच वाई माइनस चार एक्स और एक्स वाई यहाँ चला जाएगा माइनस टू के साथ गुणा हो जाएगा माइनस टू एक्स वाई। दोनों इक्वेशन हो गई ना। अब देखिए इस वाले को मैं यहाँ इसके नीचे रख देता, इस वाले को हम कहाँ रखते हैं, एक सेकेंड, सब्ट्रैक्ट करना है ना। अब इनमें से सॉल्व करके हमें एक्स और वाई चीज़ें निकालनी है, ठीक है ना। एक सेकेंड, क्या हो रहा है ये, हाँ ठीक है ठीक है, आ जाओ।
देखिए हम क्या करेंगे अब इसमें, ध्यान से देखिएगा आप लोग। अब हमें चाहिए क्या, हमसे पूछा है x plus Y, तो दो इक्वेशन आ गई, एलिमिनेशन मेथड लगाएंगे तो हम x plus y निकाल पाएंगे, ठीक है ना। तो देखिए इसमें किसी एक के कोफिशिएंट को बराबर कर लेते हैं, ठीक है, तो हमें आसान हो जाएगा। किसका बराबर करें, चलो इसको x वाले कोफिशिएंट को बराबर करते हैं, यहाँ तीन है यहाँ चार है, तो बारह बारह दोनों को बना देते हैं इनके एलसीएम के बराबर। तो इस वाली इक्वेशन को ऊपर वाली इक्वेशन को चार से गुणा करते हैं, नीचे वाली इक्वेशन को तीन से गुणा कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए क्या बन जाएगा ये, चार दूनी आठ वाई प्लस चार तिहाई बारह एक्स बराबर तेरह चौके फिफ्टी टू एक्स वाई। नीचे वाला आपका क्या बन जाएगा, तीन से मल्टीप्लाई करिए, ये बन जाएगा तीन पच्चे पंद्रह, ब्लैक से लिख देता हूँ, पंद्रह वाई और माइनस तीन चौके बारह एक्स बराबर आपका आ जाएगा माइनस तीन दूनी छः एक्स वाई, ठीक है ना। ये आ गया, फोटो इधर कर देता हूँ मैं एक सेकंड, हाँ यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं है। अब हम इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर लेते हैं। जब ऐड करेंगे तो ये चीज़ें देखो अपोजिट साइन के हैं, सेम वैल्यू है, कट गई। इसको करिए ऐड, पंद्रह और आठ कितना हो गया, पंद्रह पाँच बीस और तीन तेईस, ये आ गया ट्वेंटी थ्री वाई बराबर बावन में से छः चला जाएगा तो आपका कितना आ जाएगा forty six, forty six x y आ गया, ठीक है ना, ठीक है। तो देखिए y से y भी काट दीजिए तो x कितना आ जाएगा आपका, तो तेईस बटा छियालीस, ये आ गया x की वैल्यू जो कि कट के आ जाएगी एक बटा दो। x की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, एक बटे में दो आ गई, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इनमें से किसी एक में x की वैल्यू रख करके बाकी की कैलकुलेट कर लेते हैं। चलो हम यहाँ रख देते हैं x की वैल्यू, तो देखिए कितना आएगा आपको, ये देखते हैं, किसी में भी रख दीजिए, पहले इतने में रख देते हैं केवल, तो दो गुणा y प्लस तीन, किस में रखें, चलो बड़े वाले में रखेंगे तो कैलकुलेशन ताकि आसान हो, कैलकुलेशन भी आसान रखनी है ना हमें, ये चीज़ का ध्यान रहना चाहिए आपको। यहाँ पे देखिए आठ वाई प्लस बारह गुणा x की वैल्यू कितनी आई, एक बटा दो, ठीक है, बराबर बावन गुणा एक बटा दो वाई, ये आ गया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं थोड़ा सा, ये काटा यहाँ पे छः आ गया, इसको काटा तो दो दूनी चार और बारह दो छः बारह छब्बीस वाई आ गया, ठीक है ना। यहाँ है आपका आठ वाई और यहाँ है छब्बीस वाई, इसको ले जाके उधर माइनस करते हैं, ठीक है ना। तो ये आपका आ जाएगा कितना, प्लस छः है ना, ये है छब्बीस वाई, तो सब कुछ ठीक चल रहा है ना, हम्म कोई दिक्कत नहीं है। ये आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स वाई माइनस आठ वाई बराबर आपका आ जाएगा, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, राइट साइड में छः था और ये इधर आ जाएगा माइनस छब्बीस, ठीक है ना। तो छब्बीस में से आठ चला जाएगा तो अठारह आ जाएगा, अठारह वाई, अठारह दो बीस और छः छब्बीस, छः दो आठ हो जाएगा, ठीक, बराबर यहाँ आ जाएगा माइनस का बीस, ठीक है ना। तो इसको काटते हैं कितना आ जाएगा देखिए, अट्ठारह से इसको काटेंगे तो दो नौ अट्ठारह, दो दहा में बीस, ठीक है, दो एक कम दो, दो पच्चे दस, सही आ रहा ना। Y की वैल्यू आ जाएगी माइनस बीस बटा अट्ठारह, कोई दिक्कत आ रही है क्या? ठीक है, इसको काटते हैं, दो नीम अट्ठारह, दो दहाम बीस, माइनस दस बटा नौ, ठीक है। अब ये तो कटेगा नहीं, दस और नौ कटते, माइनस दस बटा नौ, कोई दिक्कत नहीं, इसको जरा सॉल्व करके देखते हैं कितना आ रहा है। अब इस दस बटा नौ और एक बटा दो आया है एक्स की वैल्यू, ठीक है ना। एक बटा दो और दस बटा नौ को यहाँ पे सॉल्व करते हैं हम लोग, दोनों को जोड़ते हैं, एक बटा दो माइनस दस बटा में नौ, तो एलसीएम कितना आ जाएगा, नौ दूनी अट्ठारह आ जाएगा, तो नाइन माइनस नौ दूनी अट्ठारह, तो दस दूनी बीस, ठीक है ना। तो बीस में से न, एक सेकंड, कुछ तो दिक्कत हो रही है यहाँ पे, किसी की वैल्यू चेंज आ रही है मुझे लग रहा है यहाँ पे। <clears throat> एक सेकंड में थोड़ा सा क्रॉस चेक करने दो मुझे। x की वैल्यू एक बटा दो आ गई, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक तो सही है। अब हमें y की वैल्यू निकालना है, x की वैल्यू एक बटा दो, तो यहीं पे रख के देखते हैं एक बारी, इतने में अगर x की वैल्यू एक बटा दो रखें तो, तो ये आ जाएगा चार हो जाएगा ऊपर जाके, प्लस तीन बटा वाई बराबर तेरह, तेरह में से इधर गया नौ आ जाएगा, तो तीन बटा वाई बराबर आपका नौ आ जाएगा, तो y बराबर आ जाएगा आपका नौ, इधर इसको मल्टीप्लाई करेंगे नौ के नीचे भेज देंगे तीन बटा नौ, तो ये कट के एक बटा तीन आएगा। सॉरी y की वैल्यू जो आएगी एक बटा तीन आएगी। यहाँ पे ये वाली चीज़ें आप अभी हटा दीजिए। x की वैल्यू तक हम लोग सही आए थे, यहाँ पे कुछ दिक्कत आई थी, ठीक है ना, तो कंफ्यूज नहीं होना है। किसी भी इक्वेशन में रख के शायद कैलकुलेशन में कोई दिक्कत हुई होगी। आप लोग लाइव रहते तो और मजा आता, लेकिन अभी उतनी संख्या हुई नहीं है कि हम मैं लाइव पढ़ाऊँ। आप लोग थोड़े बढ़ जाओ, सब्सक्राइब कर लो, तो मैं लाइव क्लासेस लूँगा, आप लोगों को बहुत मजा आएगा। देखिए x की वैल्यू आपकी एक बटा दो आ गई, y की वैल्यू आ गई एक बटा तीन। अब x प्लस वाई पूछा है तो एक बटा दो प्लस एक बटा तीन कर लीजिए, एलसीएम आ जाएगा आपका छः, तीन दो पाँच, पाँच बटा छः आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि सी ऑप्शन में दे रखा है, थर्ड ऑप्शन। ठीक है, समझ गए, किसी को कोई डाउट नहीं आया। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अच्छा देखिए एक ये लॉगरिथम का क्वेश्चन है, इसको देख लेते हैं। ये पूछ रहा है इतने का मान क्या होगा, तो हम मान लेते हैं लॉग रूट बेस टू पे थर्टी टू की वैल्यू मान लिए हम, इसकी वैल्यू m आ रही है, ठीक है ना। तो जब हम लॉग लेते हैं तो ऊपर जो पावर होती है पहले आ जाती है, तो 32 बराबर हो जाएगा, ये रूट टू की पावर में m आ जाता है, ये इधर जाकर के ये पावर में चढ़ जाता है। ये रूट की लॉग की प्रॉपर्टी होती है, ये आप लोग पढ़ लेंगे डिटेल में तभी समझ पाओगे, ठीक है। ये आ गया।
तो बत्तीस को हम लिख सकते हैं दो की घात पाँच, ठीक है, बराबर इसको लिख सकते हैं दो की पावर, रूट को लिख सकते हैं एक बटा दो पावर, तो ये एम बटा दो हो जाएगा। दोनों का बेस समान है तो घातें भी समान हो जाएंगी, तो पाँच बराबर आपका आ जाता है कितना, एम बटा दो के, तो दो इधर मल्टीप्लाई हो जाता है, तो एम जो आपका आ जाता है दस आ जाता है, ठीक है ना। तो इसी को हमने माना था एम, और एम की वैल्यू निकाल लिया हमने, तो दस आ जाएगा इसका करेक्ट आंसर, जो कि सी ऑप्शन थर्ड ऑप्शन दे रखा है आपको। समझ गए। तो देखिए ये लॉग की बेसिक प्रॉपर्टी होती है, अगर मान लो लॉग है बेस टू की पावर यहाँ x है तो x पहले आ जाता है, लॉग टू की वैल्यू वन होती है। लॉग में आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा अगर आप लोग डिटेल में जानना चाहते हैं, अदरवाइज इतना ध्यान रखो कि पावर पहले आ जाती है, इधर की चीज़ें इसके नीचे चली जाती है, ये पावर में चला जाता है। समझ गए आप लोग। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ अपने। ये भी देखिए एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दे रखा है। कह रहा है एक फाइव सेंटीमीटर भुजा वाले क्यूब को एक एक सेंटीमीटर भुजा वाले संभव संख्या के क्यूब में काटा जाता है। बड़े क्यूब के पृष्ठ क्षेत्रफल तथा छोटे घनों के पृष्ठ क्षेत्रफलों का योग का अनुपात दिखाना है आपको, ठीक है ना। ये देखिए एक बड़ा सा कोई क्यूब था आपका, ठीक है ना, जिसको ये इनकी भुजा थी पाँच की, काट करके छोटे छोटे एन कई सारे जो है क्यूब बना दिए गए, मान लिया एन बना दिए। तो हम लोग क्या जानते हैं कि इनके वॉल्यूम तो सेम होने चाहिए। तो जो पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है, भुजा का क्यूब होता है, तो पाँच का क्यूब हो गया इसका वॉल्यूम बराबर एन, और ये भुजा कितनी दे रखी है एक सेंटीमीटर, तो एन इंटू एक का क्यूब, तो मतलब कितनी कितने छोटे छोटे ब्लॉक बनेंगे इसको काटने पे, वो बनेंगे पाँच का क्यूब, जो कि पाँच पच्चे पच्चीस पच्चे एक सौ पच्चीस होता है, एक सौ पच्चीस। टोटल कितने ब्लॉक बन जाएंगे, एक सौ पच्चीस ब्लॉक बन जाएंगे, ठीक है ना। अब आपसे पूछ रहा है कि इनके टोटल पृष्ठीय क्षेत्रफल का योग का अनुपात, तो पहला तो एक अकेला है, इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है, क्यूब का या घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल आपका होता है सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है। इसका अनुपात करना है, यहाँ पे कितने हैं टोटल 125, तो 125 गुणा कितने, एक का स्क्वायर कितना आएगा, सिक्स इंटू ए स्क्वायर का जगह ए वन स्क्वायर की जगह वन है, वन साइड है इसकी, इसकी साइड कितनी है पाँच, ये पाँच का स्क्वायर सीधा लिख दो, समझ गए। तो ये क्या बन जाएगा छः गुणा पाँच पच्चे पच्चीस, पच्चीस इसका अनुपात कर दोगे, ये किसका अनुपात आ रहा है, पृष्ठीय क्षेत्रफल का, क्षेत्रफलों का अनुपात आ रहा है। यहाँ पे पहले एक ही था क्यूब, उसका आ गया छः गुणा पच्चीस, इधर एक सौ पच्चीस क्यूब है तो एक सौ पच्चीस गुणा यहाँ पे एक का क्यूब करोगे तो ये छः ही रह गया, ठीक है ना। अब इसको काट देते हैं, पच्चीस और छः, देखिए छः से तो छः यहीं कट गया, हाँ छः से छः आपका कट गया ना, ठीक है। अब ये आ गया पच्चीस से इसको काटिए, पच्चीस पाँच पच्चीस पच्चीस, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, नहीं पाँच पच्चीस से कटेगा ना, पच्चीस दूना पचास, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस होता है ना, पच्चीस हाँ तो ये सीधा कट जाएगा, पच्चीस एक कम पच्चीस पच्चीस, तो एक अनुपात पाँच आपका आंसर आ जाएगा। ये दे रखा है आपका सेकेंड ऑप्शन, ठीक है ना, यही दे रखा है ना। एक बार मैं क्रॉस चेक कर लेता हूँ इनके आंसर, हाँ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एक अनुपात पाँच का इनके पृष्ठीय क्षेत्रफल का आ जाएगा। क्या समझ पाए आप लोग? देखिए यहाँ पे एक का केवल पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाला था, यहाँ पे 125 का निकाला था, तो 125 गुणा सिक्स ए स्क्वायर, ए भुजा की वैल्यू एक दे रखी है तो एक का गुणा करो कुछ भी करो ये वही रह जाता है, ठीक है। आई होप आप लोग समझ पाए होंगे कि एक अनुपात पाँच कैसे आया है। चलें आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ अपने बढ़ते हैं। अच्छा ये देखिए एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखा है आपको, द्विघात समीकरण दे रखा है आपको, क्या दे रखा है, थ्री के एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस के एक्स प्लस के प्लस आठ, ठीक है, बराबर जीरो। इनके जो रूट्स हैं उनका मूलों का गुणनफल तीन है, तो इनके रूट्स का गुणनफल दे रखा है थ्री। तो अगर मान लो किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का रूट अगर अल्फा और बीटा होते थे, आप लोग बचपन में भी पढ़ा होगा, तो इनके रूट का प्रोडक्ट जो होता था अल्फा इंटू बीटा होता था, ये होता था सी बाई ए, सी होता था ये कांस्टेंट टर्म, ए होता था एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट। तो ये इसकी वैल्यू तीन दे रखी है, तो इसको करते हैं हम लोग, तो के प्लस आठ बटा थ्री के, इसकी वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, तीन दे रखी है, तो आपको के पूछ रखा है, तो करते हैं सॉल्व। यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई कराओ तो लेफ्ट में आ जाएगा के प्लस एट, ठीक है ना, लेफ्ट में आपका आ जाएगा के प्लस एट बराबर तीन त्रिक के नाइन के आ जाएगा आपका, ठीक है, ये आ गया। और इधर एक ले चल के माइनस कर देते हैं, नौ के इधर है, इधर एक के है, ठीक है, तो आठ के बराबर आठ आ गया, तो के कितना आ गया, एक आ गया आपका। के की वैल्यू पूछा था, एक आ गया आपका, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत आसान सा, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन था, ऐसे क्वेश्चन आपको पेपर में देखने को मिलेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपने। अच्छा देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है अच्छा हाँ, ए और बी दो धनात्मक पूर्णांक संख्याएं हैं, जैसे कि ए का सबसे छोटा अभाज्य गुणन, देखिए ए है एक बी है, ये धनात्मक पूर्णांक संख्याएं हैं, ठीक है। ए के सबसे छोटा अभाज्य गुणनखंड दो दे रखा है और बी का सबसे छोटा अभाज्य गुणनखंड पांच दे रखा है, ठीक है ना।
तो A B, A plus B का सबसे छोटा अभाज्य गुणनखंड क्या होगा? देखिए जरा, अगर ए का कोई सबसे छोटा मल्टीपल दो दे रखा है तो इसका मतलब आगे जो आएंगे दो के मल्टीपल आएंगे, मतलब सम संख्याएं आएंगी। क्या स, ए की पॉसिबिलिटी क्या होती है, ए की क्या पॉसिबल हो सकता है, सबसे छोटा दो आ गया तो दो आएगा, अगला क्या आएगा आपका चार आ सकता है, छह आ सकता है, क्योंकि सबसे छोटा दो है तो सारे सम वाले को ही लेगा वो, इस तरह से आ सकते हैं। उसने बोला है कि बी जो है, बी का सबसे छोटा अभाज्य गुणनखंड पांच है, तो बी का पॉसिबिलिटी आने की क्या हो सकती है, पांच आ सकता है, दस आ सकता है, पंद्रह आ सकता है, बीस आ सकता है, इस तरह से आ सकते हैं। सबसे छोटा कह रहा है, ठीक है ना। तो अब आपसे पूछ रहा है ए प्लस बी का सबसे छोटा, तो इनका सबसे छोटा उठा लो और इसका सबसे छोटा उठा लो, तो ए प्लस बी का सबसे छोटा आ जाएगा पांच और दो सात का जो है गुणनखंड होना चाहिए। तो देखिए यहाँ तीन दे रखा है, यहाँ पांच, आठ दे रखा है, एक भी आंसर सही नहीं दे रखा है, तो उपरोक्त में से कोई भी नहीं होगा, ठीक है ना, उपरोक्त में से कोई भी नहीं होगा, जो क्योंकि इसका जो आंसर आना चाहिए वो सात आना चाहिए। समझ गए आप लोग? चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगर अगर यहाँ तक आप लोग वीडियो देख लिया और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लो। मैं आप लोगों की क्लास लाइव कराने की कोशिश में हूँ कि जैसे आप लोग थोड़ी सी संख्या में बढ़ जाते हैं तो आप किसी भी Teaching exam के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगी। आप लोग अगर BPSC का एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो हंड्रेड परसेंट है कि आप अदर एग्जाम भी, सी टेट हो गया, यूपी टेट हो गया, किसी भी या D triple S B K V S जरूर देते होंगे, ठीक है ना। तो इसलिए मैं सारी क्लासेस को लाइव लेके पढ़ाना चाहता हूँ। उसमें क्या होगा, टू वे कम्युनिकेशन होगा, तो आप अपना डाउट भी पूछ सकते हैं, उससे रिलेटेड मैं भी आपको चीज़ें बता सकता हूँ। कई बार क्या होता है कि कुछ क्वेश्चंस या कुछ टॉपिक जो होते हैं मेरे मन में होते हैं पर क्लासेस में भूल जाता हूँ, सामने से आप लोग क्वेश्चन क्वेरी करोगे तो और भी अच्छी चीज़ें आपको डिलीवर कर पाऊंगा, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये भी बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने दे रखा है। इसमें क्या कह रहा है कि एक बटा एक्स प्लस एक बटा वाई बराबर आठ है, एक बटा वाई प्लस एक बटा जेड बराबर बारह है और इतना बराबर दस है, तो संतुष्ट करने वाला एक्स का मान क्या होगा। देखिए एक बटा एक्स प्लस एक बटा वाई बराबर आपको आठ दे रखा है। अब फिर आपको क्या करना है, इनमें से इनमें मैं क्या करूंगा, देखो इसको और इसको पहले जोड़ो, क्योंकि देखिए एलिमिनेट करोगे एक्स का, केवल हमें एक्स चाहिए तो वाई और जेड कटने चाहिए, ऐसे सोचो। ये हो गया। अब इसमें से हम माइनस करेंगे एक बटा जेड प्लस एक बटा एक्स को बराबर दस है, ठीक है ना। किसी भी दो को जोड़ करके तीसरे को घटा देते हैं, ठीक है ना। इन दोनों को अगर हम जोड़ करके इनको हम ऐड करते हैं, चलो ऐड करते हैं, तो ये आपका आ जाएगा एक बटा एक्स, एक बटा एक्स नहीं बल्कि दो बार आ जाएगा एक बटा एक्स, तो दो बटा एक्स सीधा लिखते हैं, प्लस एक बटा वाई प्लस एक बटा जेड बराबर हो जाएगा आपके कितने के बराबर, अठारह के, ठीक है ना। अब ये जो तीसरी इक्वेशन आई है आपके सामने, ये मान लो पहली थी, ये मान लो दूसरी थी, इसमें से ये बीच वाले को माइनस कर देते हैं, इसको माइनस करते हैं किसको, एक बटा एक्स प्लस एक बटा जेड को माइनस कर देते हैं, बराबर कितना दे रखा है बारह। इसको जब माइनस करोगे तो सबके साइन चेंज हो जाएंगे, ठीक है ना। माइनस कीजिए, दो बटा एक्स में से एक बटा एक्स गया तो आपका बचेगा एक बटा एक्स, ठीक है ना। एक बटा जेड तो कट ही जाएगा आपका, यहाँ केवल बचेगा प्लस एक बटा वाई बराबर आपका बचेगा अट्ठारह में से बारह गया छः, ठीक है ना। एक बटा एक्स प्लस एक बटा वाई आपका छः आ गया। अब देखिए क्या करोगे आप, आपसे x का केवल पूछा है ना, x का मान, कुछ तो दिक्कत हो रही है, अच्छा ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। एक बटा एक्स प्लस एक बटा वाई बराबर छः है, यहाँ एक बटा एक्स प्लस एक बटा वाई है और यहाँ पे आपका एक बटा वाई, पहले दो को हमने जोड़ लिया। अच्छा एक नहीं, पहले और दूसरी इक्वेशन को ऐड करते हैं थोड़ा सा, एक मिनट एक सेकंड का टाइम आपका वेस्ट जा रहा है, I am sorry for that. रुक जाइए और बेहतर तरीके से इसको करते हैं, रुक जाइए थोड़ा सा, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे आप लोग। देखिए इसमें क्या करते हैं, सेकंड इक्वेशन को ऐड करते हैं, कितना है एक बटा वाई प्लस एक बटा जेड बराबर आपका बारह दे रखा है। इन दोनों को जरा ऐड करिए कितना आएगा, तो एक बटा एक्स प्लस दो बटा वाई प्लस एक बटा जेड, ये आपका आ जाएगा बारह और आठ बीस आ जाएगा, ठीक है ना। इसमें से इस तीसरे को माइनस करते हैं, ठीक है ना, तो आपका आ जाएगा एक बटा जेड और प्लस एक बटा एक्स बराबर दस। इसको माइनस करेंगे सबका साइन चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। देखिए अब क्या कट रहा है, एक बटा जेड से एक बटा जेड कट गया, एक बटा एक्स से एक बटा एक्स कट गया, ठीक है ना। तो दो बटा वाई आपका बचा, दो बटा वाई बराबर दस में से बीस में से दस गया दस, ये बचा आपका, ठीक है ना। तो अब यहाँ से आपको निकल के आ जाएगा, y की वैल्यू कितनी आएगी बताइए, दो बटा वाई बराबर दस है, तो इस क्रॉस मल्टीप्लाई करके इसको नीचे भेज दो, तो दो बटा दस बराबर आपका y आ जाएगा, कट के एक बटा पाँच आ जाएगा। Y की वैल्यू आपको पता चल गई, देखिए एक बटा पाँच, एक बटा पाँच y आ गया, तो इसमें रखते हैं, यहाँ पे रख देते हैं, तो एक बटा x प्लस एक बटा पाँच बराबर आठ हो जाएगा आपका। कुछ नहीं किया मैंने, ये एक बटा पाँच को उठा करके ये इस वाले पहले वाले इक्वेशन में यहाँ पे रख दिया, तो एक बटा एक्स प्लस एक बटा पाँच बराबर आठ हो गया, तो एक बटा एक्स बराबर हो जाएगा, इसको इधर ले जाके माइनस कर दो, तो आठ माइनस एक बटा पाँच, तो आपका एलसीएम जो आ जाएगा कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, है ना। तो पाँच आ जाएगा एलसीएम, हमसे x पूछा है ना, ठीक है, तो पाँच आठ चालीस में से एक गया उनतालीस। अब क्यों गलत हो रहा है, y की वैल्यू आपकी एक बटा पाँच, अच्छा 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 sorry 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 sorry, little bit confused. यहाँ पे आपको देखिए क्या दे रखा है उस पर फोकस करते हैं। आपको पहली इक्वेशन दे रखा है एक बटा एक्स प्लस एक बटा वाई बराबर आठ। आपको y की वैल्यू पता है एक बटा पाँच, तो एक बटा y की वैल्यू हो जाएगी पाँच, इसका उल्टा हो जाएगा ना, तो एक बटा x प्लस यहाँ पे पाँच, एक बटा y की वैल्यू उलट करके पाँच आएगी बराबर आठ। अब इसको माइनस कर दो तो एक बटा x की वैल्यू आ जाएगी आठ में से पाँच गया तीन, एक बटा x की वैल्यू तीन आ गई, लेकिन इसने आपको x पूछा है तो x आ जाएगा तीन का उल्टा एक बटा तीन। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, second option is the correct option, ठीक है ना। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। कुछ नहीं करना है, पहले दोनों इक्वेशन को जोड़ना, ठीक है, जोड़ने के बाद तीसरी को घटा देना, घटा दिए उसके बाद y की वैल्यू उठा के इसमें पुट कर दो, x आ जाएगा, वही इसको सबको सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगर कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, नेक्स्ट क्लास में मैं फिर से ले लूंगा, ठीक है ना। अच्छा देखिए एक क्वेश्चन ये दे रखा है आपको, कह रहा है एक सम, समिति बारंबारता बंटन के लिए हमेशा हमारे पास है। देखिए सममित अगर सिमेट्रिक बारंबारता की बात करें तो उसमें क्या होता है, माध्य, मीडियन और बहुलक, मतलब कि मीन, मीडियन और मॉड तीनों इक्वल होते हैं, सिमेट्रिसिटी की कंडीशन में होता है। तो ये याद रखना, सिमेट्रिक बारंबारता सममित बारंबारता में ये कंडीशन फॉलो की जाती है, ठीक है ना, किसी को कोई डाउट नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाँ देखिए एक ऐसा क्वेश्चन भी आप लोगों को देखने को मिल सकता है। देखिए ये क्या कह रहा है, फाइव रूट निकालना है, यहाँ पे फाइव लिखा हुआ है, तीन एक दो पाँच एक्स की घात दस, ठीक है ना, y की घात पाँच और z की घात दस, ये दे रखा है। अच्छा देखिए y की घात पाँच है, ये पाँच रूट में निकालना है तो यहाँ से सीधा y आ जाएगा, तो y की पावर वन वाला आंसर होगा, तो यहाँ पे y की पावर टू है, ये ऑप्शन तो कट ही गया, यहाँ पे भी वन है, यहाँ पे भी वन है, ओके, कोई डाउट नहीं है। अच्छा यहाँ पे देखिए दस की z की पावर दस है, तो इसको आप क्या लिख सकते हो, z की पावर दो पूरे की पावर पाँच, दो पच्चीस दस होगा, तो बाहर क्या निकलेगा, पाँच से ये पाँच कट जाएगा आपका, केवल z स्क्वायर निकलेगा, तो z स्क्वायर लास्ट में z स्क्वायर इसमें भी है इसमें भी है, ओके। रुकते हैं, अब देखते हैं, ये रहा आपका z की x की पावर दस, तो इसको भी दो की पावर पूरा पाँच लिख सकते हैं, पाँच दूनी दस, तो x की पावर भी टू निकल के आएगी। तो देखिए यहाँ पे भी x की पावर टू है और यहाँ पे भी x की पावर टू है, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे पाँच कैसे निकल के आएगा, ये पाँच की घात पाँच कितने के बराबर होता है, पाँच पच्चे पच्चीस पच्चे एक सौ पच्चीस, ठीक है ना, एक सौ पच्चीस पच्चे कितना हो जाएगा छः सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस पच्चीस, पाँच पच्चीस पच्चीस के पाँच, दो पाँच दूनी दस, दो बारह के दो, पाँच एकम पाँच, एक छः, छः सौ पच्चीस फिर से पाँच बार करोगे तो चार घात पे चला जाएगा, पाँच पच्चीस पच्चीस पाँच, दो पाँच दूनी दस, दो बारह, दो पाँच छः तीस, दो बत्तीस, ठीक है ना, इकतीस आएगा ना, पाँच छः तीस एक इकतीस, इकतीस पच्चीस, ठीक है ना। तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ से ये आता है पाँच की घात पाँच के बराबर होता है, तो सीधा पाँच आ जाएगा बाहर आपका, ठीक है ना। ये कितना हो जाएगा, पाँच x square y z square आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक सौ पच्चीस की घात पाँच करोगे तो वो और भी ज़्यादा बड़ा चला जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से इसके कैलकुलेशन करने पड़ते हैं, ठीक है, समझ गए। पहला ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर कोई भी डाउट आता है कि हो सकता है किसी क्वेश्चन का आंसर अगर राइट ना टिक हुआ हो तो आप लोग उस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। ऐसा तो है नहीं, फिलहाल मैं सारी चीज़ों को कैलकुलेट करके कर रहा हूँ, आप लोग कमेंट कर सकते हैं, मैं जवाब जरूर देता हूँ। देखिए क्या कह रहा है, एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई इसके आधार से 6 सेंटीमीटर कम है। ये एक समकोण त्रिभुज बना लेते हैं, इसका आधार अगर x है तो ये होता है x माइनस छः दे रखा है। यदि कर्ण इतना है, इसका डायमीटर इतना है सेंटीमीटर है, तो अन्य दो भुजाएं कितनी हो सकती हैं। अच्छा अच्छा, तो देखो इसको क्वेश्चन को आप ना यहाँ पे मत करो, इस क्वेश्चन को आप लोग ऑप्शन से करते हैं, ठीक है। कैसे, देखिए सॉरी, दो अन्य भुजाएं दे रखी हैं, कितनी हो सकती हैं, ये दे रखा है एक पांच, ये छह, इनके बीच में देखिए अंतर कितना होना चाहिए, छह का, तो पांच और छह ग्यारह ये भी आंसर हो सकता है, नौ छह पंद्रह ये भी हो सकता है, दस छह सोलह ये भी हो सकता है, सबके अंतर छह छह का दे रखे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए क्या है, हाइपोटेनियस क्या होता है, ये 218 है ना, तो अगर हम इनका स्क्वायर करके जोड़े तो 218 आना चाहिए, तभी तो ये हाइपोटेनियस बनेगा। जरा इनका स्क्वायर करके जोड़ते हैं, पाँच पच्चे पच्चीस प्लस एक सौ इक्कीस, वन टू वन, तो ये कितना आ जाएगा, पाँच एक छः आएगा लास्ट में, तो यहाँ अट्ठारह आठ आ रहा है, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, यूनिट प्लेस छः आना चाहिए, यहाँ पे आठ आया है, ये आंसर नहीं हो सकता। इनका जोड़ते हैं स्क्वायर करके, क्योंकि ये आधार हो गया, ये लंबाई हो गई, तीन नौ नौ इक्यासी प्लस पंद्रह पच्चे दो सौ पच्चीस होता है, पंद्रह गुणा पंद्रह, और पाँच और एक छः, फिर से यूनिट प्लेस पे छः देखने को मिला, लेकिन यहाँ आठ है, ये भी आंसर नहीं होगा। इसको देखते हैं, दस दहा में सौ प्लस ये सोलह का दो सौ छप्पन, लास्ट में छः आता है, फिर से इकाई पोजीशन पे छः है, ये भी आंसर नहीं हो सकता, ये भी कट गया। इसका मतलब उपरोक्त में से कोई भी इसका करेक्ट आंसर ही नहीं है। चेक करते हैं आप ऑप्शन से, जल्दी हो जाएगा, ठीक है ना, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप इस तरह से ऑप्शन चेक कर सकते हैं, क्योंकि ये ये तो आपको पता है ना, अगर आधार पाँच मान के चल रहे, इसको ग्यारह मान के चल रहे, तो इसका और इसका वर्क करके जोड़े तो इसके बराबर आना चाहिए, यही तो कहता है पाइथागोरस, और इसने कर्ण हाइपोटेनियस दे ही रखा था, तो इसलिए कोई भी फॉलो ही नहीं कर रहा है, तो उपरोक्त में से कोई भी आंसर नहीं होने वाला। चलें चलो आगे बढ़ते हैं, सॉरी ये देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोगों को इसके अच्छे से देखना चाहिए। हाँ देखिए क्या कह रहा है, यदि एक कार्य को ए और बी आठ दिनों में बी और सी, देखिए ए प्लस बी मिलकर के किसी काम को आठ दिन में करते हैं, बी प्लस सी मिलकर के उसी काम को बारह दिन में करते हैं और सी प्लस ए मिलकर के उसी काम को चौबीस दिन में करते हैं। तो कह रहा है तीनों मिलकर कितने दिनों में पूरा करेंगे। तो सबसे पहला काम ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए क्या होता है, इन तीनों का टोटल वर्क निकालिए। मान लो ये टोटल वर्क इनका एलसीएम के बराबर होता है, तो आठ बारह चौबीस का एलसीएम भी चौबीस ही होता है, ठीक है ना। तो इनकी अब हम क्या करते हैं, इफिशियंसी ज्ञात करते हैं। मुझे बताओ इफिशियंसी कितनी आएगी। ए प्लस बी आठ दिन में काम कर रहे हैं चौबीस, तो कितनी कार्य क्षमता होगी, चौबीस को आठ से भाग दे दो तो ये तीन आ जाता है। बी प्लस सी की कार्य क्षमता कितनी होगी, चौबीस को बारह से भाग दे दीजिए दो आता है। सी प्लस ए की कार्य क्षमता कितनी होगी, एक होगी, ठीक है ना। पर आपसे पूछ रहा है कि A plus B plus C मिल करके काम को कितने दिनों में करेंगे। देखिए दिनों की संख्या अगर निकालनी होती है, दिन बराबर होते हैं टोटल वर्क बटे कार्य क्षमता, कार्य क्षमता। तो अगर आपको ए प्लस बी के दिन निकालने हैं तो पहले हमें ए प्लस बी के कार्य क्षमता पता होनी चाहिए। तो ए प्लस बी की कार्य क्षमता कैसे निकालोगे बताओ, मैं बताता हूं कैसे निकालोगे। आप लोग क्या करोगे, यहाँ पे देखिए दे रखा है सबकी कार्य क्षमता निकालते हैं, इनको सबको जोड़ देते हैं। तो ए सारी चीजें देखो दो बार है, ए दो बार, बी दो बार, सी दो बार, तो दो ये आ जाएगा two A plus B plus C, इसकी कार्य क्षमता सबकी कितनी हो जाएगी, तीन प्लस दो प्लस एक, तीन दो पाँच एक छः, इनकी कार्य क्षमता छः हो गई। तो ए प्लस बी की कार्य क्षमता कितनी होगी, तीन। तो A plus B plus C मिल करके कार्य क्षमता कितनी दिखा रहे हैं, तीन दिखा रहे हैं। तो इनके दिनों की संख्या, काम करने में दिन कितने लेंगे, तो टोटल वर्क 24 है, कार्य क्षमता इनकी कितनी आई, तीन है, तो तीन से काट दो, तीन अठे चौबीस। आठ दिन में जो है ए बी सी तीनों मिलके काम को अच्छे से कंप्लीट कर पाएंगे। कितने दिन में, आठ दिन में। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ गए, किसी को कोई डाउट नहीं, बहुत मेहनत से करा रहा हूं। आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट लाइक करके भी बताइएगा। ठीक है, कोई डाउट आता है तो बिल्कुल आप लोग पेड कोर्सेज की तरह मुझे मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको डाउट क्लियर करके रहूंगा। ठीक है, ये देखिए एक और अच्छा सा क्वेश्चन आ गया, वैसे तो ये आसान है, आप लोग भी कर सकते हैं। यहाँ कह रहा है इतना बराबर इतना, तो एन का मान देखिए दो की घात दो एन माइनस एक है बराबर, इसको हम लोग ऊपर ले चलते हैं, आठ की घात एन माइनस तीन को ऊपर ले चलेंगे तो घात की साइन चेंज हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आठ की घात एन माइनस तीन है तो तीन माइनस एन हो जाएगा। समझ गए, नीचे से ऊपर जाता है कोई चीज तो घात ऋणात्मक हो जाती है। फिर आगे दो की घात दो एन माइनस एन, ये हो गया। इनके आधार बराबर करते हैं तो आठ को लिख सकते हैं दो की घात तीन और इस पूरे की घात एन तीन माइनस एन, तो घात में घात का गुणा हो जाता है। तो देखिए आधार बराबर है तो घाते बराबर कर दीजिए, टू एन माइनस वन बराबर हो जाएगा तीन त्रिक नौ माइनस तीन एन, ठीक है ना। तीन एन को इधर ले जाके प्लस कर देते हैं, वन को इधर ले जाके प्लस कर देते हैं, तो तीन एन प्लस दो एन पाँच एन बराबर नौ एक दस, तो पाँच से इसको काटिए दो बार, एन की वैल्यू आपकी आ गई दो, ठीक है ना। यही पूछा था, सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। समझ गए, किसी को कोई डाउट नहीं है। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अच्छा यहाँ पे देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन दे रखा है आप लोगों के सामने। ये कह रहा है कि प्रयागराज से पटना जाने के लिए पांच मार्ग है, ठीक है। ये रहा हमारा प्रयाग, मान लो प्रयागराज है, यहाँ से पटना जाने के लिए पांच मार्ग है, एक दो तीन चार और पांच मार्ग है, पांच रास्ते हैं, ठीक है ना। फिर क्या कह रहा है, पांच मार्ग है, प्रयागराज से पटना जाने के पांच मार्ग है और चार मार्ग पटना से कोलकाता, यहाँ कोलकाता है आपका, यहाँ से जाने के चार मार्ग है, ठीक है ना। तो कह रहा है पटना होते हुए होते हुए प्रयाग सॉरी पटना होते हुए प्रयागराज से कोलकाता जाने के कितने मार्ग है। तो देखिए एक मार्ग से निकले, मान लो इससे गए आप पहले वाले से, तो आप पटना होते हुए इससे भी जा सकते हैं, इससे भी जा सकते हैं, इससे भी जा सकते हैं, इससे भी जा सकते हैं। तो प्रयागराज से पटना जाने के एक रास्ता आगे चार में जा सकता है, चार पॉसिबिलिटी है उसकी, एक बराबर चार के पॉसिबिलिटी है। इस तरह से टोटल पांच रास्ते हैं, तो पांच गुणा चार पॉसिबिलिटी हो जाएगी, बीस रास्ते हो जाएंगे प्रयागराज से पटना कोलकाता जाने के लिए बाया पटना होते हुए, ठीक है ना। तो आंसर इसका जो आएगा बीस हो जाएगा, समझ गए ना। एक जो है चार रास्ता पकड़ सकता है, फिर इससे जाओगे ये भी चार पकड़ सकते हैं, पांच के पांचों रास्ते चार रास्तों में टूट सकते हैं, तो बीस रास्ते हैं, समझ गए। I think अब किसी को कोई डाउट नहीं होगा। एक देखिए ये भी अच्छा क्वेश्चन है, बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन दे रखे हैं आप लोगों को, सारे क्वेश्चन ध्यान से देख के जाना है, इसमें से ही आपके पेपर में आएगा। अच्छा यहाँ पे जरा देखिए ध्यान से, ये कह रहे हैं एक दशमलव पाँच एक्स बराबर दशमलव जीरो चार वाई, तो आपसे पूछा है y माइनस एक्स बटा y प्लस एक्स की वैल्यू पूछा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, करते हैं। सबसे पहले इनके डेसिमल हटाते हैं, ठीक है ना, डेसिमल नहीं, x बटा y निकालते हैं, तो x बटा y, ये y इधर आ गया, ये आ गया दशमलव जीरो चार बटा पंद्रह, ठीक है ना, एक दशमलव पाँच। अब देखिए क्या करते हैं हम, यहाँ से एक अंक से दशमलव हटा, यहाँ पे आ गया दशमलव चार, यहाँ पे आ गया दस पंद्रह आ गया, ठीक है ना। तो x बटा y बराबर आपका आ जाएगा चार बटा में दशमलव चार बटा पंद्रह।
ये आ गया ना दशमलव चार बटा पंद्रह, लेकिन इतने से काम नहीं चलेगा आपका। ऊपर भी दस से गुणा करते हैं, नीचे भी, यहाँ पे भी दस से गुणा, यहाँ पे भी दस से गुणा, तो ये आपका आ जाएगा चार बटा में डेढ़ सौ, ठीक है ना। कितना आ जाएगा, चार बटा में डेढ़ सौ आ गया एक्स बटा वाई। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं तो ये आ जाएगा दो दूना चार और ये डेढ़ सौ आ जाता है पचहत्तर, दो बटा पचहत्तर, एक्स बटा वाई बराबर आ गया दो बटा पचहत्तर। अब आप देखिए आपसे पूछा कितना है, वाई माइनस एक्स बटा वाई प्लस एक्स। अगर मुझे बताओ, यहाँ बताओ एक्स बटा वाई है और ये आपसे पूछ रहा है वाई माइनस एक्स, मतलब कि हर में से अंश को घटा करके लिखा है y minus x, हर x था, हर में से मतलब डिनोमिनेटर में से न्यूमरेटर को घटा के ऊपर लिख दिया और नीचे क्या किया है, न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर को जोड़ दिया है। तो इस साइड भी वही करते हैं, ऊपर लिखते हैं पचहत्तर में से दो घटा करके, तो पचहत्तर माइनस दो ऊपर लिख दिया। वही काम हमने यहाँ पे क्या किया है, उसने अंश और हर को जोड़ दिया है, पचहत्तर प्लस दो, पचहत्तर प्लस दो कर दीजिए, ऊपर आ जाएगा आपका सेवेंटी थ्री, नीचे आ जाएगा सेवेंटी सेवन, यही आपका आंसर बन जाएगा। कहाँ दे रखा है देखिए सेवेंटी थ्री बटा सेवेंटी सेवन, सेकेंड ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन को इसी तरीके से आपको करना है, ठीक है ना, ध्यान रहेगा आप लोगों को, ठीक है। चलो देखिए आप लोगों भी भविष्य में एक अध्यापक बनने वाले हैं, ठीक है, तो एक अध्यापक की रिस्पेक्ट कर सकते हैं। मैं आप लोगों के लिए बहुत मेहनत कर रहा हूँ, इतनी गर्मी में फ़ैन ऑफ करके पढ़ा रहा हूँ, तो आप लोग सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, लाइक और कमेंट भी कीजिएगा, ठीक है ना। चलो एक और देखिए, ज्योमेट्री का बहुत बढ़िया से, उसका मेंसुरेशन का बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन है। कह रहा है एक हेमीस्फेरिकल कटोरा है, बाउल है, अर्धगोलाकार, ठीक है ना, जिसका आंतरिक व्यास 36 दे रखा है। अगर 36 व्यास दे रखा है, डी 36 है, इसका रेडियस कितना हो जाएगा आपका 18 हो जाएगा, ठीक है ना, 18 रेडियस हो जाएगा। कह रहा है द्रव से भरे, पूरा भरा है, इसमें पानी भरा है, ये कटोरा है आपका हेमिस्फेरिकल, इसमें पूरा पानी भरा हुआ है, इसका वॉल्यूम की बात कर रहा है। कह रहा है इस द्रव को 3 सेंटीमीटर त्रिज्या और 9 सेंटीमीटर ऊंचाई वाली बेलनाकार बोतल में भर दिया जाता है, इसको उलट दिया जाता है सिलेंडर में, सिलेंडर का आकार बोतल में भर दिया जाता है, तो बेलन की संख्या कितनी होगी, इस तरह के कितने बेलन बोतल भरे जा सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमें इनका वॉल्यूम निकालना पड़ेगा, है ना। तो मुझे बताओ हेमिस्फेयर का वॉल्यूम क्या होता है, क्योंकि देखिए एक बर्तन का पानी दूसरे में डालते हो तो आपका वॉल्यूम तो बराबर होता है, ठीक है ना। हेमिस्फेयर का वॉल्यूम होता है दो बटा तीन पाई आर क्यूब, ये बराबर होता है, बराबर हो जाएगा, मान लिया एन बोतलें हैं और ये हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है ना, इतना हो गया, कोई दिक्कत नहीं। पाई से पाई तो कट गया, दोनों साइड है, ठीक है ना। चलो अब यहाँ पे रखते हैं, देखिए दो बटा तीन <coughs> सॉरी दो बटा तीन और आर की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको अठारह, तो गुणा अठारह गुणा अठारह गुणा अठारह क्यूब है, बराबर इधर एन हो गया <coughs> गुणा आर की वैल्यू कितनी दे रखी है, देखिए सिलेंडर क्या तीन सेंटीमीटर त्रिज्या है, तो तीन गुणा तीन गुणा, एक सेकंड आगे आ जाओ, गुणा एच की वैल्यू कितनी दे रखी है नौ। इसको सॉल्व करके आप एन निकाल सकते हैं, बोतलों की संख्या आ जाएगी। देखिए तीन से काटा तीन छः अट्ठारह, फिर तीन से इसको काटा तीन छः अट्ठारह, फिर तीन से काटा तीन छः अट्ठारह, इतना आ गया। तीन से काटा तीन दूनी छः, तीन त्रिक्के नौ, फिर तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, इतना आ गया। बचा कितना, एन की वैल्यू आपके सामने आ गई दो गुणा दो गुणा दो गुणा छः, तो दो दूनी चार दूनी आठ, छः अड़तालीस, फोर्टी एट। तो जो सिलेंड्रिकल बोतल है वो कितनी भरेंगी, अड़तालीस बोतलें भर जाएंगी। समझ गए आप लोग, किसी को कोई डाउट नहीं हुआ ना। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अच्छा देखिए ये फिर से आ गया क्वेश्चन एनसीईआरटी, एनसीईआरटी क्लास टेंथ का कॉन्सेप्ट बेस है, ठीक है ना। यहाँ पे कह रहा है आपसे कि a plus B plus C, A plus B plus C बराबर आपको जीरो दे रखा है, तो आपसे पूछ रहा है ए स्क्वायर बटा B C plus B square बटा सी ए प्लस सी स्क्वायर बटा ए बी की वैल्यू, ठीक है ना। तो इसका जब एलसीएम लेंगे तो आपका ए बी सी आ जाएगा, इधर आपका आ जाता है कितना, A square plus B square plus C square, ठीक है ना, इतना आ जाता है आपका, कोई दिक्कत नहीं है, एलसीएम लेकर के करोगे तो ये आ जाएगा। अच्छा अब हमने आपको बताया था कि अगर a plus B plus C होता है तो एक फार्मूला होता है A square plus B square plus C square minus three A B C बराबर जीरो के होता है। तो यहाँ से A square plus B square plus C square बराबर हो जाता है थ्री ए बी सी के। ये कब होता है, ये एनसीईआरटी का फैक्ट है। जब a plus B plus C की वैल्यू जीरो है तो ये याद रखना A square plus B square plus C square किसके आ जाएगा, थ्री ए बी सी के। तो इसने दे रखा है a plus B plus C zero है तो a plus A square plus B square plus C square किसके बराबर हो जाएगा, थ्री ए बी सी के। तो नीचे भी ए बी सी है, ए बी सी से ए बी कट गया, ए बी सी, तो बचा तीन, आपका आंसर आ जाएगा three is the correct option, third option पे दे रखा है, ठीक है। ये फैक्ट आप लोग याद रखोगे, एनसीईआरटी क्लास टेंथ की बुक में है, ठीक है ना। चलो आते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
देखिए इसमें क्या कह रहा है आपसे, कह रहा है एक भिन्न के अंश और हर का योग ग्यारह है। तो पहले ऑप्शन से ही चलते हैं, छः पाँच ग्यारह, पाँच तीन, छः पाँच ग्यारह, आठ तीन ग्यारह, तीनों ही ऑप्शन हो सकते हैं, ठीक है। ग्यारह है। यदि अंश में एक जोड़ दिया जाए और हर में से दो घटा दिया जाए तो ये दो बटा तीन बन जाता है। तो हम लोग यही काम करते हैं, अंश में एक जोड़ते हैं, पहले सी ऑप्शन चेक करते हैं। तीन बटा आठ था, कह रहा है अंश में एक जोड़ दो, प्लस एक कर दिया, और कह रहा है हर में से दो घटा दो, माइनस दो कर दिया, तो ये बराबर आना चाहिए दो बटा तीन के। देखते हैं आ रहा है क्या, तीन एक चार और <clears throat> आठ में से दो गया छः, तो दो दूना चार, दो तीन छः, दो बटा तीन के बराबर आ रहा है। <coughs> बिल्कुल सॉरी, <coughs> तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। आप इसको भी चेक कर लीजिए जरा, यहाँ पे देखिए ये आ रहा है क्या, <coughs> सात हो जाएगा, नीचे आ जाएगा, दो घटा दोगे तो तीन आ जाएगा, ये सात बटा तीन आया, ये ऑप्शन नहीं है। इसको देखते हैं छः बटा तीन, तो ये आ जाएगा आपका तीन, ए आ जाएगा, दो आ जाएगा, दो बटा एक, ये भी आंसर नहीं है, ठीक है ना। तो केवल थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। चलो आगे बढ़ते हैं। <coughs> अच्छा देखिए ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और मैं बहुत आसान तरीके से आप लोगों को कराऊंगा, ध्यान रखिएगा। अगर पसंद आएगा तो लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा। देखिए कह रहा है दस वर्ष पूर्व रमेश एवं राजीव की आयु का अनुपात एक तीन है। ये रहा रमेश, ये रहा राजीव। दस वर्ष पूर्व मान लो कितना है, एक अनुपात तीन है। ये रहा टेन ईयर, दस वर्ष पूर्व, ठीक है ना। ये अब हो जाता है बीच में, अब कुछ होगा। अब कह रहा है आगे, अब से पांच वर्ष पश्चात, ये पांच वर्ष बाद, पांच वर्ष बाद, इधर आ जाओ भाई, इधर आ जाओ। हाँ देखिए अब से कह रहा है पांच वर्ष बाद अनुपात हो जाता है दो अनुपात तीन, तो ये दो है, एक सेकंड, ये दो अनुपात तीन हो जाता है, ठीक है ना। कह रहा है वर्तमान में बताओ अब वाला अनुपात, यहाँ पे कितना अनुपात आएगा वो आपसे पूछ रहा है, ठीक है ना। समझ गए, दिक्कत कोई नहीं है यहाँ तक। अच्छा अब देखिए जरा ध्यान से सुनिए, मैं जब कॉन्सेप्ट पढ़ाता हूँ तो उसमें सिखाता हूँ किसी भी व्यक्ति की आयु के बीच का अंतर, जैसे मेरे और आपके आयु के बीच का अंतर आज पाँच साल है, तो दस साल पहले भी हमारे और आय, आपके आयु के बीच का अंतर पाँच साल ही होगा, पाँच साल बाद भी पाँच साल ही होगा, मतलब पूरे जीवन पर्यंत हमारे और आपके उम्र के बीच का अंतर पाँच साल ही रहने वाला है, फिक्स रहने वाला है, ठीक है ना। तो जरा देखिए यहाँ पे क्या क्या नाम दे रखा है, रमेश और राजीव की आयु का अनुपात यहाँ एक तीन है, मतलब इनके एज गैप कितना है, एक और तीन के बीच में ए दो का गैप आ रहा है ना, दो यूनिट का, दो साल का गैप मान लो, दो साल मान लो, कुछ भी मान लो, तो दस साल पहले दो साल का गैप है, तो इधर भी आने के बाद इतने दिन बाद भी कितने का गैप होना चाहिए, दो का ही होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे देखो क्या दो का गैप है, तीन में से दो गया, एक का गैप आ रहा है, एक का गैप आ रहा है ना, लेकिन हमें इसको बनाना है दो का गैप, तो एक को दो बनाने के लिए आपको दो से गुणा करना पड़ेगा, तो इधर भी दो से गुणा करिए और इधर भी दो से गुणा करिए।
क्योंकि भाई ये रूल होता है, आप अपने रियल लाइफ में देखो, मैथ को ना, गणित को अपने जिंदगी से जोड़ के रखिए, रियल लाइफ से जोड़ के रखिए। अगर 10 साल पहले आपका भाई आपसे 5 साल छोटा था तो 20 साल बाद भी वो आपसे 5 साल ही छोटा रहेगा। तो यहाँ पे इनके एज का गैप 2 साल था, तो अगले 5 साल बाद कैसे दो एक साल का अंतर आ गया? तो अंतर पहले बराबर करो, अंतर एक था, हमने 2 से गुणा कर दिया, अंतर 2 के हो गया, तो इधर भी 2 से गुणा करना पड़ेगा इधर से। अब ये रेशियो बन गया 5 साल बाद, ये 4 का और ये बन गया 3 दूनी 6 का, 4 और 6 का अनुपात बन गया ना, ठीक है। <clears throat> कोई दिक्कत नहीं किसी को यहाँ तक, समझ गए ना, ठीक है। अच्छा जरा ये देखिए, ये कह रहा है कि यहां से ये वर्तमान से इधर 5 साल और इधर 10 साल, एक था, एक के बाद फिर 2 आया होगा, 2 के बाद 3 आया होगा, फिर 4 आया होगा, यही तो चलेगा। एक है, फिर 2 का अनुपात, फिर 3 का अनुपात, फिर 4 का अनुपात आया होगा, ठीक है ना। इधर देखिए 3 है, <clears throat> 3 है, फिर 4 आया होगा, फिर 5 आया होगा, फिर 6 आया है, यही तो अनुपात चलेगा। अरे भाई एक का अनुपातिक आगे कैसे बढ़ोगे, 1 2 3 4 5, और ये चलेगा 3 4 5 6, इस तरह से बढ़ेगा, ठीक है ना। तो ध्यान से देखिए अब मैं क्या करने वाला हूं, जरा देखिए इसके वर्तमान से ये कितना बड़ा है, 5 साल, 5 साल एक यूनिट बड़ा है, तो ये एक यूनिट बड़ा हो गया। और ये देखिए वर्तमान से 10 साल पीछे जाना पड़ेगा, इसको मैं बीच से रब करता हूं। अगर आप लोग समझ गए ना, इतना आसान लगने लगेगा आपको ये प्रश्न कि आप लोग कहोगे कि सर मजा आ गया। पीछे की चीज समझ गए थे, ये चीजें देखो क्या कह रहा है यहाँ पे, एक सेकंड, ये आपको 4 6 का अनुपात मिल गया था, ठीक है ना। अब देखिए अब की वर्तमान की अगर बात करें, ये देखिए वर्तमान <laughs> ये रहा, इनके बीच में 10 साल का गैप है और इसके बीच में 5 साल का गैप है, ठीक है ना। 5 को अगर हम एक यूनिट मानते हैं तो यहाँ 2 का गैप होना चाहिए, ठीक है ना। तो देखिए 1 से 2 पे आए और फिर 3 पे आए, अगर हम यहाँ पे 3 ले लेते हैं, आज इसकी अनुपात 3 है, तो 3 से 5 साल बाद 4 पे पहुंचा, 3 से 1 से 3 पे पहुंचने पे 5 दूना 10 का गैप मिला, मिला ना। यहाँ 5 का गैप है, यहाँ देखिए 1 से सीधा 2 पे आया, मतलब 2 यूनिट लॉन्गा है उसने, एक यहाँ पे 2 वाला छोड़ करके सीधा 3 पे आया है, तो यहाँ देखिए इतना 5 इतना 5, ये 10 साल का गैप हो गया, अगला 5 साल का गैप हो गया, ठीक है। अगर ऐसे भी नहीं समझ पा रहे हो तो ऐसे देखो, देखो इधर देखो, ये 10 साल था, ये 5 साल था, टोटल गैप 15 साल का है। और 1 से 4 में कितने का गैप है मुझे बताओ, 1 से 4 के बीच कितने का गैप है, 3 का, इसका मतलब पाँच पा, <clears throat> तीन का गैप है ना, ये रहा पाँच पाँच का गैप बनेगा, तो ये पाँच, ये पाँच साल का, ये पाँच साल, ये पाँच साल, ये पाँच साल, तो ये आ जाएगा आपका एक के बाद दो, ये तीन, ये चार, सॉरी एक दो ये तीन आ गया, अगला ये अपना चार आया था यहाँ पे, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पाँच पाँच दस साल और वर्तमान पे आ गए, फिर दस साल पीछे था, पाँच साल चले, फिर पाँच साल चले, वर्तमान पे आ गए, वर्तमान वाला हमें कितना अनुपात मिला, तीन का। वैसे इधर आ जाओ, तीन से चार पे आए, चार से सिर्फ पाँच पे आए, तो वर्तमान पे आ गए यहाँ पे, ये देखिए पाँच साल फिर पाँच साल, दस साल पीछे वाले से आगे वर्तमान पे, फिर पाँच साल आगे बढ़ गए ये, तो अब जो अनुपात आया तीन पाँच का आ गया आपका, जो करेक्ट आंसर आएगा तीन पाँच अनुपात हो जाएगा। और इसको इसी मेथड से आपको करना है और दिमाग नहीं लगाना है, आप बहुत लंबा खिंच जाओगे, ठीक है ना। चलो अच्छा, अगर देखिए आपके पांच ऑप्शन आते हैं, अदरवाइज मैं एक और तरीका बताता <clears throat> क्या कि देखिए वर्तमान में भी उनके आयु का बीच का गैप दो साल का होना चाहिए कि नहीं, जरा चारों ऑप्शन चेक करो। इसमें देखिए पांच और इसमें पांच और दो में तीन का गैप आ रहा है, ये तो हो ही नहीं सकता आंसर, क्योंकि आयु का अनुपात कितना है, आयु के बीच का गैप अगर शुरुआत में दो साल का गैप था तो जीवन के किसी भी तनाव उस पे आ जाए पड़ाव पे, उनके बीच गैप दो आना चाहिए। चेक बाई ऑप्शन देखते हैं, यहाँ पे दो नहीं आया, यहाँ पांच और तीन में दो का अंतर है, ये आंसर हो सकता है, दो और एक में एक का आंसर है, ये भी आंसर नहीं हो सकता। तो केवल एक ही आंसर है, आप कुछ मत करो, आप चाहो तो ये सारी चीजें काट दो, आप इन सारे मेथड से जाओ ही मत, सीधा ऑप्शन से चेक कर सकते थे, है ना। जब शुरू में दस साल पहले उनके आयु का बीच के गैप दो साल का था, तो आज पूछे, वर्तमान में पूछे, किसी भी टाइम पूछे, उनके आयु का बीच का गैप दो साल दिखना चाहिए ना। तो केवल एक ही ऑप्शन आपको दिख रहा है जिसमें दो साल का गैप है, तो केवल दो का गैप यहाँ पे है, यहाँ पे भी नहीं, यहाँ पे भी नहीं है। वैसे ही ये दोनों ऑप्शन कट गए, एक ही ऑप्शन है, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो गया, बी ऑप्शन, ठीक है ना। मजा आया? तो आप लोगों को मैं सजेस्ट करूं, इसीलिए देखिए मैं अपनी वीडियो में बोलता हूं कि आप लोग ऑप्शन देख के चलिए, तो आप लोग इस मेथड से मत जाओ, इसको ऑप्शन से करना। ऐसे क्वेश्चन अगर मिल गए ना तो ऑप्शन से करना। ये बस बात अपने दिमाग में बैठा लो, किसी भी जीवन के किसी भी पड़ाव पे दो व्यक्तियों के बीच का आयु का अंतर हमेशा समान होगा। तो ऑप्शन में देख लेना आयु का अंतर पिछले वाले से कौन मैच कर रहा है, यहाँ दो का था, यहाँ दो का मिल रहा है, यही आंसर होगा। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए आज का अपना लास्ट क्वेश्चन होगा, ठीक है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ठीक है। इसका मैं आपको होमवर्क दे देता हूं, ठीक है। इसका देखिए करेक्ट आंसर, वैसे ये आसान है, आधार समान है, घातें जुड़ जाएंगी, तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा वन आएगा। आप लोग चेक कर लीजिएगा क्या करना है, सबको जोड़ना है, x की पावर में जोड़ोगे, ऊपर आ जाएगा A B plus B C plus C A. इसी तरीके से ये नेगेटिव आएगा तो नेगेटिव वाले को नीचे ले लेना, नीचे आ जाएगा A B plus B C x की पावर बी सी प्लस एक्स की पावर सी ए, तो ये पूरा कट के आपका वन आता है। चलो मैंने सॉल्व भी कर दिया, ये आ गया, ठीक है ना। तो आज की क्लास आपकी यहीं तक रहती है। अगर वीडियो पसंद आई है तो आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे। प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब करिए, सब्सक्राइब करेंगे तो मैं लाइव पढ़ाने लग जाऊंगा आप लोगों को। जो भी कॉन्सेप्ट, देखिए वीडियो शूट करने के बाद कई कॉन्सेप्ट मुझे याद आते हैं कि ये भी बच्चों को बता देता तो बड़ा अच्छा रहता, लेकिन वो चीज़ें रह जाती हैं, इसीलिए मैं लाइव पढ़ाना चाह रहा हूँ। तो प्लीज़ आप लोग सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब करके रखिए, अपने एक दो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैं आपको सारे टीचिंग एग्जाम्स के लिए मैथ और साइंस यहाँ पे पढ़ाता हूँ, ठीक है ना। तो आज की वीडियो को हम यहीं तक रखते हैं रखते हैं फिर मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखेंगे, ठीक है, और कंटिन्यूअस चैनल पे जुड़े रहिए। मैं आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप लोग साइंस की भी मैराथन चाहते हैं, तो अगर कमेंट आते हैं तो मैं ज़रूर लेके आऊँगा, ठीक है। बहुत थक गया हूँ मैं, बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा आप लोग, और मेरी मेहनत का भी ध्यान रखिएगा। मैंने अपना काम कर दिया, आगे का काम आपका है। Bye bye, take care, thank you so much, जय हिंद।